दिसंबर 2022 हेमाचर प्रदेश के आम चुनाओं में कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी का हर नेता गली गली जाकर चौक चौराहे के उपर जाकर बड़ी बड़ी गारंटियां दे रहा था 22 लाख बेहनों को गारंटी दी पहली कैबिनेट से उनके खाते में 15 सो रपय महिना आएगा कांग्रेस कारीकरताओं ने फार्म भरवाए और आज शरी सुख्वेंदर सिंग सुख्व के नित्रतों में बनी कांग्रेस की सरकार अपनी गारंटीयों से भागती भी दिखाई देती है स्पीति की कुछ बहनों को पंद्रा सो रपया देख करके मुख्यमंत्री जी का यह कथन क्या हमने गारंटी पूरी करनी शुरू कर दी है यह बहनों के साथ धोखा है कांग्रेस पार्टी और सरकार अपने वाइदे से भागती वी दिखाई दे रहे हैं 22 लाख बहनों को पंद्रा सो रपय महिना कब मिलेगा चुनाव के दोरान कहा था ना जाती पूछी जाएगी ना आए पूछी जाएगी हर किसी के खाते में पैसा आए पांच लाख बेरोजगारों को नौकरियां मिले एक लाख नौकरियां हर साल मिले एक साल होने को आया नौकरी मिलने की बात तो दूर रही सैंपड़ो बेरोजगार जो छोटी मोटी नौकरी में लगे थे उनकी नौकरियां चली गए आज वो पड़ा दिखा बेरोजगार हिमाचल प्रदेश सची वाले के सामने आशु बहाने के लिए मजबूर हो गया और प्रदेश की सरकार मुद्दों से भटकाने में लगी हर रोज एक नया मुद्दा खड़ा करके हिमाचल की जनता का ध्यान दूसरी तरफ को ले जाने की कोशिश में लगी हिमाचल की जनता अंगरंतियों को भूलने वाली नई और वो बहनें पूरी तरह से सजगें तयारें जिनको जनवरी दोहजार देश से पंद्रा सो रपे मिलना ऐसी बाइस लाख बहने और एक साल में एक लाख नौकरियां ये लोग पूरी तरह से तयार है भारतिये जनता पार्टी का ये कहना है कि मुद्दों से भटकाना बंद करें और सीधा सीधा गारंटियां पूरी करने की बात जनता के सामने आने चाहें